आज हम चर्चा करेंगे बीजेपी की बीजेपी इंदनों यूरिया और प्याज को लेकर राज्य सरकार पर भिशाने साथ रही थे और ऐसे समय जब की बीजेपी के एक विधायक प्रहलाद लोधी की सदस्ता जो पहले खत्म कर दी गई थी सुप्रीम कोर्ट में सरकार इसके खिलाफ भी गई थी कि जो उनको सजाद दी गई है वो ठीक है हलाकि बीजेपी ये कहती नजर आई शुरू से लेकर आकरी तक के प्रहलाद लोधी का इसमें कोई जोश नहीं है और जब तक स्टे है खासवर पर हाई कोट का स्टे है तो उनकी सीट खाली नहीं की जानी चाहिए थी अंते तरह जिदान सबाद जश ने इसे स्टे कार किया और सुप्रीम कोट के स्टे के बाद उन्होंने प्रहलाद लोधी की सदस्ता बहाल कर दी अब इसके साथ ही जो शीत काली इन सत्र है वो बेहद हंगामेदार रहने वाला है और उस पार बीजेपी के जो तेवर है वो बहुत गौर करने लाइक हैं क्योंकि इस सत्र से पहले ही बीजेपी के सारे नेता प्रमुख मुद्दों को लेकर जिसको काहें जम कर आवाज उठा रहे हैं आज इसी जिशे पर चर्चा करेंगे और चर्चा की शुगात करें उससे पहले नहमानों का परिश अगर मैं बात करूं B.J.P से वरिष्ट नेता हैं, पूर विधायक है B.J.P के श्रलेम प्रधाण जी, । बीजेपी का पख्षा हिन गे इच्छात्मक टिपणियां लें और सबसे पहला सवाल यहां पर आप से बनता है प्रधान जी कि बीजेटी के बुख्य सचे तक जो है डॉक्टर नरोत्म मिश्रा वो आज ये बयान देते नजर आए कि यूरिया को लेकर प्रदेश की जो कमलना सरकार है उसको श्वेत पत्र ऌरते ना चाहिए कि वाकलिसंकट है या ये क्रत्रिम्सक्र बनाए गया है? जेकि भार्ती जन्ता पार्टी में यूरिया की डिमार्ट हम जुलाइड अगस्ता भेश देती थै। कांग्रेस की सरकार ने यूरिया की डिमार्ट शितंबर में रिक्र दूसरा भरती यंद्र पार्टी में पूरी यूरिया हम सुसाइटीस के नाम से, सुसाइटीस के माद्धम से भटवाते थे कांग्रिस की सरकार ने सुसाइटीस की ज्यांच विच बिटवा दी और पहले इन्होंने यूरिया प्राइट पार्टीस के थुरू बटवाया कि प्राइवेट पार्टी उसको ब्लेक मेल करने में, दबा के रखने में, डी एपी लो और ये लो वो लो करके बेचते हैं, जब हाई तो वह मची, तब इन्होंने वहला हम 80 और 20 के रिष्णों में, 80 सोसाइटी से बिखवाएंगे, 20 प्राइवेट से बिखवाएंगे, बर जब हाई तो वह मज गई, तब चिल्नाने लगे कि पंदर लाक चन यूरिया मांगा, साड़े पंदर लाक चन दिया, भाई यूरिया जब फसल बो जाती है, उसके साथ दिन बाद जब पानी देते, तब डाला जाता है, या बरसात हो जाती, मावट आ जाती, तब डाला जा तो यूरिया की डिमांड जेवन पे नहीं आती, इस्टेगेंस में आती है, यह इनों ने गजदी की इसी को लेकर आप श्वेद पत्र की मान कर रहे हैं, खुशन है कि आपने खुदी गड़्डा खोदा आप जब खुदी उतर गए, तब खिल्दा देले हैं, हाई हाई और सबसे बड़ी बात कि श्वेद पत्र की मान की है, मुखे सचे तक डॉप्टर नरोस्ता मिश्णा ने, उनका कहना ये है कि बाजार में ब्लैक में यूरिया उपलब्द है, यानि तीन सो रुपे जाद हो जितना यूरिया चाहिए ले जाओ, और सुसाइटी पर ये उप या खाद या जो भी है, इस वक्त आप इसको संकड यूरिया का है, मैं कोई शक नहीं है, सोईद पत्र की मांग अगर बीजेपी कर रही है, तो अपना राजनेतिर दिरिष्ट्र कुन है, लेकिन मेरी दिरिष्ट्री में मैं देखता हूँ कि ये जो केंद्र और राज्यों क हितों का, राजनेतिक हितों का और राजनेतिक एक दूसरे को नीचा दिखाने की जो प्रिवर्ती चल लाई है, ये बड़ी खतरनाक अब शिरू हो गई है, अब एक तरफ अभी यूरिया का भी आया, पंदरा लाग टन कम दिया, जो नहीं पंदरा लाग नहीं, अठारा ला लाग टन कम दिया, जो भी, तो ये एक, तो अब इस से अगर जिस्ता मागता होते देते, तो यहां पर किसी प्रकार का अन्रेस नहीं होता, तो जनता में, लेकिन अब भार्चेंट्र पार्टी की सरकार के इंदर में हैं, तो वो तो ये चाहेगी कि यहां पर इस तरह का मामला आया, आर्थिक जो स्टेट का शेर होता है, वो उनको देना चाहिए, नहीं दे रहे, और नहीं दे गए, तो यहां पर संकट तो आर्थिक संकट आएगा, यह जो इस तरह की जो प्रिवर्टी दोना, यहां यहां यह आपका कहना सही है, कि आपस में प्रदिसमिन सा च पास जाएए, व्यापारियों पास वो जितना यूरिया चाहिए, दे रहेंगे आप, देखिए, तो यह कैसे मिल रहा है, प्रकाशी एक तो अगर यह निती हो, कि प्राइवेट दुकान पर किसी को यूरिया मिलेगा ही नहीं बेचे गहीं उसको अधिकार ही नहीं होगा, औ यूरिया कोई ऐसा नहीं कि दा व्यापारी डारेक्ट मंगा ले केंदर से, राज्य सरकार बुलबाती है और बीजेपी के शाषनकाल में यह होता था, 50-50 परसेंट, प्रकाश जी, यह भी सो है कि केंदर सरकार जब राज्य को नहीं दे रही हो, हो सकता है, व्यापारियों क केंदर सकता है, जो यूरिया होता है, वो जो पेट्रोलियम रसाइन विभाग है, वो जारी करता है, राज्य के जो मांग रहती है उसके साथ, और राज्य को देता है वो पूरा, और ये बीजेपी नहीं शुरू किया था, कि 50% व्यापारियों को देती थी बीजेपी सरकार, और जब यहाँ बीजेपी सरकार थी प्रदेशन, और 50% सोसाइटी से बटवाती थी, आपने भी उसी प्रक्रिया को चलाया, तो उसमें ये हुआ, कि जो 50% व्यापारियों के पास आपने दिया, उन्होंने उसकी काला होना चाहिए, इसलिए दोनों पर जिम्मेदारी होना चाहिए, आप किसी एक को दोशी नहीं ठ्यारा सकते, ये तो आपका यूरिया का हो गया, बाकी सब और भी चीजें हैं, आप देखिए, नहीं अभी हम इसलिए ये बात कर रहे हैं, कि आप देखिए, आज जिस तरीके स है, आपने देखा शमसाबाद में एक ट्रक लुट लिया, किसानों नहीं ये देख रहे हैं, आप खाट से बढ़ा हुआ, उन्होंने मांगा था पचास चैन और आया, एक ट्रक ही तो वह लेके बाग ख़ड़े हो, तो बट नेच्रल है, कि उट पे अगर वो बादार में च हैं, अगर मान लिए अभी डिमांड आ रही है, तो आपने जिन व्यापारियों को 50% दिया, उन से बापस ले लीजिए, उठाके किसानों को बाट दीजिए, आपके बासे होना चाहिए, मैं आपके बासे सहमत हूँ, कि उस पे नियंतरन होना चाहिए, व्यापारियों को इस इस पे नियंतरन सरकार का होना चाहिए, यहां अभी नाशी आप से जानना चाहूँगा, जो यह समस्या है, वो अफसर साही की है, कि वह वो ना तो जन प्रसेंदियों की बास सुनना चाहते हैं, फील्ड में जाते नहीं है, तो उन्हें पता नहीं रहता कि खाद विदरन कै कैसे होना चाहिए, कैसे आम किसान तक खाद भी पहुचना चाहिए, एक तरफ मंतरी कह रहा है कि नकली खाद भी पेचने वालों पर आप F.I.R. करो, आफसर कहता है, नहीं करो, तो यह मतलब क्या सुप्रीमेसी की लड़ाई चल नहीं है, को जादा सुप्रीमेसी की लड़ किसान नाराज हो गया है, किसान इसलिए नाराज हो गया है, उसको बासी कीजियों की जबवच नहीं, और जो प्राइवट सेक्टर को कह रहा है, कि अब या फिर पैसा जादा दो, हाँ, या पैसा इंडरेक्टली वही है, कि यदि आप उसकी कोई ऐसी चीज लोगे, तो उस जाहां बंद गर लिया, और वहां पे सुसाइटी में गए, तो सुसाइटी में और अल्रेटी में अल्रेटी इस तरे वहां दुकान बंद है, या वो ट्रक आया, तो हाल क्याल बिच गई, पहले ऐसा होता था, कि स्टूर में रखा जाता था, सम लाइन दरा के काम करते थे, आज से 10-15 साल पेदे भी ऐसी घटना होई थी, ऐसा नहीं है, ति मगर बात में ये खीक होई तो चालो रूप से, इसमें वित्रण की जो वेवस्ता है, उसमें पॉर्ट है, ऐसा आवको राता है। हमारी की कारवाई करते, कि वो अगर मान लेगे, 266 रुपे की एक बोरी है, यूरिया की, वो बेच रहे हैं उसको पांच सुर रुपे में, से सुर रुपे में. ये वित्रन पढ़नाली का अपको परभनना ने, वित्रन पढ़नाली के लिए अलग एजेंसी हैं, उसका हमारा ने नियांतरा नो चाहिए कि आप, अगर हम कोई यूरिया की जिरुवत हैं, हम कीटना सकते हैं, हम दूसरी चीद क्यों लेंगे, तो उस पे नीयांतरा नो चाहिए, और इस तरह का कोई करता हुआ और पकड़ा जाता है, ये कुछ करता है, तो उसके खिराफ सक्त सक क सब्सक्राइब करना चाहिए और खुद बीजेपी के नेता इस बात को उठा भी रहे हैं पर सवाल यह उठ रहा है कि जो अव्यवस्ता है उस सब के बीच आपके बागी के नेता अब जैसे डॉक्टर नरोता मिश्रा को छोड़ दीजे या गोपाल भारगल जी को छोड़ दी कोई भी किसानों के साथ खड़ा हुआ नजर नहीं आ रहा है तो यह क्या बीजेपी में भी फूर्ट पड़ गई है कि जनता के मुद्दों को भी वो उठाने से परहेज कर रहे हैं जेकि बड़े नेता तो धोपाल इसकर पहिए उनको ज्यादा पुपिलिट्रिटी में चोटे में जो किसानों की जो मांगे हैं या जो इसके विरोध हो रहा है या जो अंदोलं कई ना कई हो रहा है विजेपी वालों का साथ है हमारे मंडर जिला इसकर के कालिकार का लिए नहीं हो रहा है और आप देख रहे होंगे यह जो हम तस्वीरें दिखा रहे हैं वो हम आपको विदीशा की दिखा रहे हैं हम आपको अविदल्ला गंज की दिखा रहे हैं अशोक नगर की दिखा रहे हैं जहां जहां किसान चक्का जाम कर रहे हैं आज भी जिसको कहें दो जगे चक्का जाम किया है किसानों ने तो बात यह उठ रही है कि जब व्यक्ति खिसान परेशान है इस समय यूरिया पाने के लिए तो आपके ग्रामीन इकाई जो है शहर की इकाई जो है वो इनके साथ नहीं खड़ी है जादा उससे एकदम यह पब्रिसाइज होता है कि इसकान के नाम से आदरों खड़ा हो रहा है पर शक्तियां भार्ती जल्ता पार्टी के उसके साथ जूड़ेंगे जिप्चन जी जिस तरीके से मध्यपतेश विधान सभा में अब जिसको रहें सीदकालीन सदर की शुड़ात होनी है और बहुत मुश्किल एक सब्ताही बचा हुआ है यहां बीजेपी उन मुद्दों को और गरम करती नजर आ रही जिनकी वज़े से आम जनता या किसान नाराज है पर अफसोस इस बात का है कि सरकार जो है वो और पलीता लगाने पर लगी दिए कोई भी आपका जिसको कहें मंत्री फील्ड में नहीं जा रहा है कोई भी आपक बड़े जो जिनके पास शक्तियां हैं वो लोग नहीं जाएंगे फील्ड में तो जनता तो निराज होगी ना कि किसको अपने सरकार बनवा दी तेगे प्रकास जी इस बात से से मत्रूं मंत्रियों को जनता को और कांग्रेस के जिब लीडर्स हैं उनकी समस्याओं को सोनना पूरी पूरी अपना जो नगट उसके निरुषा के नारु चाहिए और यहां एक बात और जोड़ूँगा कि ये जो जो आप भी बीड सी की बात कर रहा हैं जो अगर अबिदों को पूरा नहीं कर रहा हैं और उसकी वाध से अगर किस तरह की शत्टा के और शातन के बीच म एक खाई जो पेदा हो रही है या तो उस पर यह मंत्रियों का मुख मंत्री का इनलों के दायत वे उस पर कंट्रोल करें और जो आभी जो छबी शातन की अच्छे काम हो की भी खराब करने के लिए जो लोग काम कर रहा है उन पर नियंतरन करना चाहिए बिलकुल यह चाहे वो म लोग जो है जो आवंटन लगे हूए हैं उन सब पर उनको न्यंतरन करना चाहिए यह काम सेकर्टी का भी है और शीफ सेकर्टी का सिर्प यह काम नहीं कहान बेट करके और अपना घर से आ हाए बलावान में बेढ़िया उसका यह भी काम है कि पूरे प्रिदेश के अंदर प वो पूरा कर रहा है नहीं कर रहा है अगर वितरन परडाली में किसी प्रकार के कोई गड़वड़ी आ दिये तो जो फूट कंट्रोल है आपका उसको एमडी को जो लोगी है और जो जो एजन्सिस के दरिये आपको यह खाद बीज दूसी चीजों का वितरन होता है उनका सही त हिम्मेदारी संबंदित दिले के कलक्टर को फूट अदिकारी को उनलों के होती है और वह आप उनको निर्वा करना और इनके सब के उपर नहीं कर रहा है ना आप देखिए राइसाइन की हमने आपको बढ़ना होता है अभी तक तो अगर इस तरह की जिकात मिलनी हूं कि जा यह हो जाते है और यह आपको समझत्राइब देखाई जरी बिल्कूल को समस्या क्यों कि बैई जो तो कोई खी नहीं कि जिस्था सामान किसानों को चाहिए जितां तानों को चाहिए वोग्र तो लेकिन इसके बाद जित्ता है उसको ऑसो की तरह से विसंद्र करें और यह तो आपने भी देखा होगा कि अभी लक्षमन सींगी जो कॉंग्रेस के विदायक हैं और पूर मुख्यमंतरी दिखीजे सींगी की छोटे भाई हैं उन्हों नहीं अभी बीना गंज में देखा गोदाम में छापा मारा तो पता चला यूडिया भरा रखा था पर संबंदित जो तैसिल्दार एस्टिया में वह अपना व्यापारियों से मिलके घूस खाने के चक्कर में या जिसको काला बजारी से जो पैसा मिलता है लेकिन प्रकाशी अभी वह तैसिल्दार है जो लोग भी संबंदित अधिकारी से वह यह सब जब मिल गया सामने आ गया गया तो उनके खिलब पर ना करवाई करवाना चाहिए थे लक्षमान सिंग जी को जिस्ते पर प्रभाफ शाली हो स्वेंबी हैं कि अगर जाकर आधिकारी के पाद जाएंगे चिप सेकर्टिया कर जाएंगे तो उनको आंसुनी नहीं कर सकते हैं वह और उनको जाकर करना चा बैठे और उनको बटवाना चाहिए अच्छा है हर एक हर जन प्रिजिंट्री को उनको फालो करना चाहिए तो यही बात उठ रही है कि जो मैंने सवाल पूंशा था आप से कि मंत्री अपने प्रभार के जिलों में आगस्मिक दोरा नहीं कर रहे हैं वह अपना बास ट्रांस इनने कोई लेना देना जैकि प्रगाजी मैंने अभी आपसे यही का ना सभी मंद्री ने इस तरह से विदाय की नियने अपने दायत का निर्वा करा उस तरह से मंत्रियों को भी करना चाहिए और उसी तरह से नहीं आप आठाइस मेंबर आपलमेंट भीजेपी के सरकार में के इसे परिदेख कंदर वो की नहीं कर रहा है वह आपनी मेंसरा कारजी या गोपाल भर निरूस्ता मीशरा पिर ने दिया गया इस दरह supply निवी यही तो कह रहा है कि अगर कमी है तो हमें पता चले के हमारी तरफ से वो यह कह रहा है कि जिनी आपकी डिमाइंड आपने की उतना दे दिया गया और उससे बड़ी बात जो अभी इस प्रदान जी ने कई आपके सामने उधारन है कि जब दीना गंज में खुद पहुंचे लक्षमान सिंग जी तो उन्होंने का जब इतना रखा हुआ तो इसको प्रदान जी ने बताए यूरिया कोई खाने की चीज नहीं और एक साथ नहीं डाला जाता उसमें यह रहता है फसल पर आवशक्ता अन्रूप किस्तों में डाला जाता है कि एक पानी दे दिया फिर आपने फसल को तो फिर थोड़ा सा यूरिया डाल दिया अगर चार बोरी अगर आपके पास यूरिया है थारा लाग मीट्रिक तन का तो भी आप सफीशन्ट तरीके से उसका प्योग कर सकते हैं आने वाले चार महीं पर वह होई नहीं रहा है अपसर जो है वह अपना खमाने खाने में लगें आपको पता है यूरिया के दाम बढ़ा दिये उसकी अब 55 कि अ रही तो किसान मरवी रहा है एक तरफ से महंगा यूरिया भी दे रहे और उसके बाद आप उसको समय भवलब्द भी करा रहे हैं अब बोरी फीर 3000 किलो या 50 किलो या एक कृंटल के वो तो वह तो और उसका बूचा बुर भरी के थार स्थ एह तो इलग बात होगी अगर वह रचा का मूल भरी का किलो के साथ होता है कम कर दिया है तो यह आप को्ति होगा कि फ lesson कि बोरी आती थी अब वो उन्होंने उसमें लगवग लगवग चार किलो आप या चार किलो 900 ग्राम उन्हें कम कर दिया है अब उसने ही पैसे में दे रहे हैं यह क्या किरा है कि हम वह यह कीमत भी बढ़ा दी और कैसे किसान को बेवकूप बनाया कि पहले पचास किलो मिल ता आज से तीन साल पहले दो साल पहले अब वो मिल रहा है दो सबस्टानीस किलों ने बढ़ाई है कि राज जी अब आप सुन लीजे अगर खीमत बढ़ाई है तो ऐसी ब्लेक्लिस्टेट कंपनियों को अधिकारियों ने एंगेज कर लिया जिनकी जरूरत नहीं थी फिर भी आ फिर ये अव्यवस्ता होने के बीचे आपको नहीं लगता एक रेकेट काम कर रहा है आपकी सरकार में जिसे आप ही नहीं पकड़ पा रहे हैं सरकार में भी हो सकता अधिकारियों का हो सकता है रेकेट तो सबसरा के आजकल रेकेटों का भी ऐसा जमना आ गया है कि अगर रेकटों को बात कर देंगे, तो यह बहुत दूर सेली ईगी, यह रिकटों की यह ढ़ Kag़ लेकिन लेकिन , यह जनता, जनता इस से प्रभावित है , कि सान इसी प्रभावित हैं, घर इस rutSai एक के अपने प्रशासनी की जो अमला है उसके कहें कि वो उससे पर कारवाई करें और जनता को YouTube कारफ कि किसानों को इस तरह से वितृण में अगर आपके पास गोडाओं में है तो उसको गोडान में काला बादी करने के जनता में वित्रन होना चाहिए और पर नियंतरन होना चाहिए। कुछ लोगों को किसानों को संगटनों को जिसको एक बोरी चाहिए वो चार बोरी मांग रहा है। मैंने जैसा बतला है कि तीन बार युरिया डलता है एक बार नियुक्ता और जब जमीन नम हो जाती तब उस पर डाला जाता है। पानी में वो घुल जाए और ओधे पहुंच जाए। अभी ऐसा नहीं कि जैसे कोई DAPA जो फसल के साथ बोया जाता है ऐसा नहीं है। तो इसलिए मुझे लगता है यह मिस मैनेजमेंट है और आउट अफ प्रपोर्शन ब्लो हो गया है। या अभिदाजी मैं आपसे आना चाहूंगा कि सरकार जब से आई है साल भर हो गया है। और एक हाथ को पता नहीं दूसरा हाथ किया कर रहा है। को मंतुरी को पता नहीं मंद्ड रहा है वो अफसर को पता तो हे पर व्हो जानकुछ कर आंके मूद यह जो अवीबस्ता आपको लगता है जैन हित के लिए ठीक है और क्या इसमें हाई कमान हो मुख्य मंत्री श्वम हो उनको ऐस्तशीप नहीं करना चाहिए किimiz दो Pra अपने को सुद्ध बनाने के लिए अपने को सुद्ध किया कि इसलिए मेरे को ऐसा लगता है कि अब जो इसमें अपसरों की पढ़ांड लिए उसमें सरकार के फिर्टीक गैप है जो बहां तक लोग नहीं पहुंच पा रहा है तो उनकी जो पकड़ है जो आप इन्हों ने बहुत अच्छी बार की कि करेक्टर इंपावर होता है और यदि करेक्टर अपनी दम पर दम ले ले तो किसी की हिम्मत नहीं है कि वह यूरिया बड़ी बाद आपने कहिए यहां दी जिनका एक रुपई यह माफ नेए पास आज की ही एक खबर है सत्ना से किसान का 70 जार रुपए का बिजली का बिल आया वो जब माफ कराने के लिए या जिसको कहें उसमें सुधार कराने के लिए बिजली आफिस पहुचा तो करमचारियों ने उसको कहा कि जमा कर दे नहीं तो तेरे खिलाब पुलिसिया कारवाई हो जाएगी और तू अंदर हो जाएगा जेल चला जाएगा उसको वहीं अटेक आगया और सतना MPV आफिस में आज उसकी मौत हो पहुचा किसान की मौत होना ये सरकार के लिए शर्मनाक नहीं है क्या देखिए ये बूफ दुर्भागपून है और किसान की अब वो तो जाच के बाद पासे लेगा कि उसको हार टेक क्यों आया ये जो आप पता रहा है उस वज़ा से आया या पहले से वो बीमार था वो तो इसके मामिले में लेकिन इस तरह का आगर यह आता है ब्यावार इनको जिते भी चाए वो कि विजली विवाक के हो चाह क्रिशी विवाक के हो किसी भी तरह के हो नहीं पर आजी दो गड़ना मैं को पसा देता हूं एक व्यक्ति से मीटर का है हटड़क से मर गया कि अचानक उसको लगा के यह माफ होगा नहीं पैसा है नहीं उसके पास तो वो निकल लिया उपार देखिए प्रकाश जी इस तरह की घटनाय पहले भी होती रही है और अभी भी मैं समझता है यह हो रही है लें और लेकिन जिन कारणों से यह घटनाय हो रही हैं उन कारणों से उनका को देख करके और उस तरह की पुन्डवरती ना हो इस तरह ये काम शातन का है प्रशातन का है कि इस तरह की पुन्डवरत्यों को रोके और फिर ये बिजली का समस्या का जो मामला है इस पर तो बिजली विवाग को पूरी तरह देखना चाहिए इपनी मन मानी कर रहा है जब उर्जा मंतरी हैं प्रियवरत सिंग्ञ है को यह क्या है मतलब कि सुन रहा है फिर यह देखे में वही करहा हूं कि अगर जिज्ज विवाग का मंतरी है वह अपने विवाग पर कंट्रोल नहीं रख पा रहा है तो मुखमंत्री जी पास सीदा सीदा उसको जाना चाहिए कि मुखमंत्री जी आप लाइए, मेरे सामने बुलाइए और उनको लाइए और करके यह कहि hon कहिए कि आप जब मंगंची की नहीं सुनेंगे तो किसी सुनेंगे स्टिवाइब क्या इनी सब विश्यों के लेकर शीत काली सटर में आप इन घटनाओं को एक जाई करके रखने वाले हैं सरकार के सामने कि विपक्ष का काम ही है कि सरकार्ट की कंग्यों को गिनाए पुजागर करें जान्दावा में हर जिलिक से सूचना है आँगी विधायक अपने प्रेशन लगाएंगी उसके बाद बहुत सारे घचना जो है वो सामने आँगी और हम उच्छी थी ये महसूस करते हैं कि मानिये क अमनलान जी अपने मंतियों पे नियंतर नी रख पा रहे हैं मंति अक्षब है ये शाब मुझे कहने में अक्सूर बहुत बढ़िया आपने बात कहिए और बेरता सब्सक्रा का इतना ही समय था आप सभी मिवानों को बहुत बहुत धहन्यवाद और आभाद मैं बात करूं अ ुट को अzamने आफ किसानों तक नहीं पहुंच रहा है यही वज़ा है कही है किसान आत्मत्या कर रहे कहीं सान और और मंत्री घोष्डाएं कर रहे हैं यूज अ क्यास्त कारक्री वासकोर मिंशुच्छ में इतना है उब्शा तर्यारी निया विवाह पोद्सक्राइएा हैं झाल